नमस्ते छात्रों, छठी कक्षा की Hindi तासिका में मैं मिसेस कविता चांदर आपका स्वागत करती हूँ। छात्रों, पिछले वीडियो में हमने व्याकरण विभाग देखा था, जिसमें हमने संज्ञा और संज्ञा के प्रकारों की जानकारी ली है। आज हम हमारा चौथा चित्र वर्णन पाठ देखेंगे, जिसका नाम है जोकर। छात्रों, सभी को पता है, सभी ने जोकर को देखा हुआ है। जोकर सर्कस में रहता है और जोकर का काम क्या होता है? लोगों को हंसाना। आपको पता ही है कि हंसना हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना अच्छा होता है। हमारा स्वास्थ्य अगर अच्छा रहे, ऐसे हमें अगर लगता है तो हमें हंसना चाहिए। हंसना चाहिए मतलब अगर कोई हमें जोक सुनाए या फिर कोई चुटकुला सुनाए, कोई कहानी सुनाए या कोई हंसाए तो हमें हंसी आ जाती है और ये हंसी जो होती है, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छी होती है। इससे हमारा स्ट्रेस कम हो जाता है, तनाव कम हो जाता है। तो जोकर बहुत ही महत्वपूर्ण काम करता है लोगों को हंसाने का। पाठ का नाम भले ही जोकर हो, लेकिन इस जोकर पाठ के माध्यम से यहाँ आपको अलग-अलग प्रकार के मुहावरे और कहावतों की जानकारी दी गई है। मुहावरों का अर्थ आपको पता ही है, पिछले साल भी आपको आपके पाठ्य पुस्तक में मुहावरों की जानकारी थी। मुहावरों को हम मराठी में कहते हैं वाक्प्रचार आणि कहावतों को कहते हैं म्हणी। मराठीमध्ये आपण त्याला म्हणतो म्हणी। मुहावरों का अर्थ है वाक्प्रचार, कहावतों का अर्थ है म्हणी। पुराने ज़माने में लोग इनका इस्तेमाल करते थे। कहावतें और मुहावरे क्यों होते हैं? हम अपनी बात को कम से कम शब्दों में व्यक्त कर सकते हैं इन मुहावरों और कहावतों के माध्यम से। उदाहरण के तौर पे मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ। जैसे राम नाम का एक लड़का है। राम पढ़ाई में बिल्कुल अच्छा नहीं, उसको पढ़ाई करना पसंद नहीं है, लेकिन जब भी उसे शिक्षक या उसके घर वाले होमवर्क क्यों नहीं किया ऐसे पूछते तो वो बताता है कि मेरा पेन खराब था, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मुझे याद नहीं रहा, टीचर ने जो सिखाया वो मुझे समझ में नहीं आया। ऐसे अलग-अलग प्रकार के कारण देता है। इतना बोलने से अच्छा हम ये बोल सकते हैं कि राम को नाच न जाने आंगन टेढ़ा है। मतलब नाच न जाने आंगन टेढ़ा एक कहावत है जिसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं कि राम को कोई चीज़ आती नहीं, वो पढ़ाई में होशियार नहीं, लेकिन वो अपना दोष किस में बताता है? पेन में बताता है, शिक्षकों में बताता है या अलग-अलग कारण देता है। अपना दोष छुपाने के लिए वह अलग-अलग प्रकार के कारण देता है। इसे कहते हैं नाच न जाने आंगन टेढ़ा। मराठी में कहते हैं नाचता ही ना अंगन वाकड़े। मतलब अगर किसी को डांस नहीं आता तो वो कहते हैं नहीं नहीं आंगन ये टेढ़ा इसलिए मुझे डांस नहीं आ रहा। तो इसका अर्थ होता है कि अपना दोष छुपाने के लिए दूसरों पर दोष देना। ये मैंने आपको एक उदाहरण दिया है कहावत का। इस जोकर पाठ के माध्यम से हम अलग-अलग प्रकार के मुहावरे और कहावतों की जानकारी लेंगे। सबसे पहले अध्ययन कौशल देखिए। यहाँ पर आपको दो कहावतें दी गई है, दो मुहावरे दिए गए हैं। किन्हीं पांच मुहावरों का और कहावतों के आपको सांकेतिक चित्र बनाने हैं। सांकेतिक चित्र मतलब देखिए, पहला यहाँ पर मुहावरा है घर की मुर्गी दाल बराबर, तो चित्र दिया है। देखो पहला चित्र घर है, दूसरा चित्र मुर्गी का है और तीसरा चित्र दाल का है। तो इन तीनों चित्रों को मिलाकर हम मुहावरा बना सकते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर। दूसरा चित्र है नौ है अधिक दो है और इन दोनों को मिलाकर बनते हैं ग्यारह। जैसे Hindi में बहुत ही प्रसिद्ध मुहावरा है नौ दो ग्यारह होना, मतलब भाग जाना, नौ दो ग्यारह होना। तो ऐसे आपको अगर मुहावरे मिलते हैं तो आपको ऐसे चित्र बनाकर उन मुहावरों के नाम लिखते हैं। ये एक्टिविटी है, चाहे तो आप बना सकते हैं, नहीं भी बनाए तो भी चलेगा। तो ऐसे ये दो मुहावरे हैं जिनके सांकेतिक चित्र यहाँ पर दिखाए गए हैं। तो इस जोकर पार्ट के माध्यम से हम अलग-अलग प्रकार के मुहावरों की जानकारी लेने वाले हैं। आप ठीक से ध्यान दीजिए, देखिए चित्रों का निरीक्षण कीजिए। पहला जो मुहावरा है वो मुहावरा है जान पर खेलना। यहाँ पर मुहावरे का वाक्य में प्रयोग किया हुआ है, लेकिन परीक्षा में आपको इस पर प्रश्न आता है कि दिए हुए मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करना है। आपको एक मुहावरा दिया जाएगा, आपको उसका अर्थ लिखना होगा और उसका आपको वाक्य में प्रयोग करना होगा। तो यहाँ पर पहला मुहावरा दिया गया है जान पर खेलना, आपको नजर आ रहा होगा, लेकिन इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग दिया गया है। देखो जोकर जो है वो अलग-अलग कलाबाजियां करता है, करतब दिखाता है और लोगों को हंसाता है। वह रस्सी पर चलता है, गेंद को उछालता है तो लोगों को हंसी आती है, लेकिन रस्सी पर चलना आसान बात है क्या? नहीं। तो अपनी जान की परवाह न करते हुए वह रस्सी पर चलता है और कलाबाजियां दिखाकर हमारा मनोरंजन करता है। जान पर खेलना यह मुहावरा है और इसका अर्थ है अपने प्राणों की परवाह न करना। तो आपको पहला मुहावरा यहाँ पर नजर आ रहा है जान पर खेलना, जिसका अर्थ है प्राणों की परवाह न करना। और वाक्य में प्रयोग है, देखिए जोकर अपनी जान पर खेलकर कलाबाजियां दिखाता है। जब आप मुहावरे का वाक्य में प्रयोग करते हैं तो आपको दिया हुआ जो मुहावरा है उसी का वाक्य में प्रयोग करना होता है। जैसे जान पर खेलना, प्राणों की परवाह न करना। जब आप वाक्य बनाते हैं तो आपको वाक्य में जान पर खेलना इसी मुहावरे का इस्तेमाल करना होता है। प्राणों की परवाह करना ये अर्थ है, उसका वाक्य में प्रयोग नहीं करना है। मुहावरा आपको दिया है जान पर खेलना, तो आपको वाक्य बनाना होगा जोकर अपनी जान पर खेलकर कलाबाजियां दिखाता है। या फिर कोई और दूसरा वाक्य आप बना सकते हैं, जैसे सैनिक अपनी जान पर खेलकर अपने देश की रक्षा करते हैं। जान पर खेलकर के नीचे आपको अंडरलाइन करनी पड़ेगी। एक मार्क्स के लिए या दो मार्क्स के लिए प्रश्न पूछा जाता है। मुहावरे का अर्थ लिखने के लिए आधा गुण और उसका वाक्य में प्रयोग करने के लिए आधा गुण।